हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by Rajput Shani के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम देखेंगे सोशियोलॉजी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए, आज का पहला प्रश्न है हमारा, सांस्कृतिक सापेक्षवाद में क्या निहित नहीं है? यह एक संस्कृति अच्छी अथवा बुरी दोनों ही है, यह पूर्ववर्ती से संबंधित होती है, यह स्थान से संबंधित है, यह एक समूह के भूतकालीन पूर्व कल्पित विचारों से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा, एक संस्कृति अच्छी अथवा बुरी दोनों ही है। यह कथन हमारा सांस्कृतिक सापेक्षवाद के संदर्भ में सही नहीं है। सांस्कृतिक सापेक्षवाद के अंतर्गत एक संस्कृति अच्छी एवं बुरी दोनों होती है का समावेशन नहीं किया जा सकता। समाज सादृश्य की सामूहिक चेतना है, यह किसने कहा है? स्पेंसर, गिडिंग्स, दुर्खीम या मैकाइवर? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। गिडिंग्स ने समाज के संदर्भ में निम्न परिभाषा दी कि समाज स्वयं एक संघ एवं संगठन एवं अनौपचारिक संबंधों का योग है जिसमें व्यक्ति एक दूसरे से सहसंबंध रहते हैं। तो समाज सादृश्य की सादृश्यता की सामूहिक चेतना है, यह कथन किससे संबंधित है? गिडिंग्स से। अगला, प्राथमिक समूह की आवश्यकता आवश्यक विशेषता है तदात्म्य का अभाव, स्नेह, स्वार्थों का तदात्म्य। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, स्वार्थों का तदात्म्य। प्राथमिक समूहों में किसी व्यक्ति का व्यक्तिगत स्वार्थ न होकर सामूहिक स्वार्थ होता है। संदर्भ समूह प्रत्यय की विवेचना सर्वप्रथम किसने की है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, हाईमैन ने संदर्भ समूह प्रत्यय की सर्वप्रथम विवेचना की है। संदर्भ समूह समूह की वह होती है जिसमें व्यक्ति स्वयं सदस्य नहीं होता है किंतु सदस्य बनने की आकांक्षा रखता है। हाईमन के पश्चात मर्टन और स्टाउपर ने इसका विस्तृत अध्ययन किया है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? समुदाय अमूर्त है जबकि समाज अमूर्त है। समुदाय मूर्त है जबकि समाज अमूर्त है। समाज अथवा समुदाय दोनों मूर्त है। समाज अथवा समुदाय दोनों अमूर्त है। तो समुदाय मूर्त है और समाज अमूर्त है, यह कथन हमारा सत्य है। अगला, निम्नलिखित में से कौन समुदाय का उदाहरण है? भारतीय मूल के व्यक्ति, भारतीय समाज, श्रमिक संघ या वाराणसी के बंगाली ब्राह्मण। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा कि वाराणसी के बंगाली ब्राह्मण एक समुदाय को प्रदर्शित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन समिति है? विवाह, विवाह जुलूस, एक स्कूल, एक स्थानीय कल्याणकारी समिति। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, एक स्थानीय कल्याणकारी समिति एक समिति के अंतर्गत आएगा। अगला, विवाह एक संस्था है, विवाह जुलूस एक अस्थायी सामाजिक समूह है तथा स्कूल समिति एवं संस्था दोनों होते हैं। अगला, लिंग तथा आयु एवं जाति सभी उदाहरण हैं। अर्जित परिस्थिति के, प्रदत्त परिस्थिति के, जैविक परिस्थिति के या सांस्कृतिक परिस्थिति के। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। लिंग, आयु, जाति ये सब प्रदत्त परिस्थिति के उदाहरण हैं। प्रदत्त परिस्थिति उसे कहते हैं जिसे व्यक्ति जन्म से प्राप्त करता है। अगला, वर्तमान में बदलते आदर्शात्मक व्यवहार के अंतर्गत निम्न में से कौन सा एक विचलित व्यवहार माना जाएगा? प्रतिबंधित स्तर से संबंधों में विवाह करना या जाति नियमों का पालन न करना, विधवा पुनर्विवाह या विधवा पुनर्विवाह का विरोध करना। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा कि प्रतिबंधित स्तर के संबंधों में विवाह करना एक विचलित व्यवहार, समाज में विचलित व्यवहार माना जाता है। जैसे कि समाज अंतर्विवाही में होती है, जाति अंतर्विवाही होता है, अपनी ही जाति में विवाह किया जाता है। अगर व्यक्ति को बाहर जाति में विवाह करना प्रतिबंधित है, अगर बाहरी जाति में किसी अन्य जाति में विवाह करता है तो उसे समाज के द्वारा विचलित व्यवहार माना जाता है, जिसके कारण उसे समाज से निष्कासित कर दिया जाता है। अगला, आत्मसातकरण आवश्यक रूप से है सामाजिक प्रक्रिया, राजनैतिक प्रक्रिया, ऐतिहासिक प्रक्रिया या मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया। तो आत्मसातकरण एक सामाजिक प्रक्रिया में सम्मिलित की जाती है। अगला, आत्मसातकरण एक प्रक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति समूह समान भावनों, भावनाओं, व्यवहारों, प्रतिमानों को स्वीकार करते हैं, उनका अनुकरण करते हैं, इसलिए यह एक सामाजिक प्रक्रिया है। लुंडबर्ग के अनुसार जब संस्कृति की दृष्टि से विभिन्न समूह अपनी भिन्नताओं की एक सीमा तक समाप्त करने के लिए पारस्परिक समायोजन करते हैं ताकि उन उनमें समरसता आ जाए तो उसे आत्मसातकरण घटित होता है। निम्नलिखित में से किसमें प्रतिस्पर्धा निहित है? कुश्ती में मोहन बगान तथा मोहन मड्डम स्पोर्टिंग क्लब के मध्य फुटबॉल मैच या एक जनजाति तीर अंदाजी प्रतियोगिता या प्रादेशिक लोक सेवा परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। प्रतिस्पर्धा के अंतर्गत प्रादेशिक लोक सेवा परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी होते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा अचेतन नियंत्रण जनक्षम जनन जन क्षमता पर लगता है? परिवार का सीमित आकार, विधवा पुनर्विवाह का निषेध करना, यौन क्रिया के वर्जनात्मक प्रतिबंध या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर सी हो जाएगा कि अचेतन नियंत्रण जनन क्षमता पर लगाता है, यौन क्रिया के वर्जनात्मक प्रतिबंध। अगला, उस कारक को इंगित कीजिए जो कि जनसंख्या घनत्व को प्रभावित नहीं करता। प्रदूषण, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, प्रदूषण।
इसके अलावा अन्य विकल्प हैं, जलवायु प्रभावित करती है, भूमि की उर्वरता भी प्रभावित करती है, स्थल भी विश्व जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करती है। अगला, नातेदारी संबंधों को दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है। पहला रक्त संबंधी है तो दूसरा क्या होगा? मित्र संबंधी, परंपरा संबंधी, धन संबंधी, विवाह संबंधी। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नातेदारी संबंधों को दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है, जिसमें पहला रक्त संबंधी और दूसरा विवाह संबंधी होता है। रक्त संबंधी जैसे पिता और पुत्र, और विवाह संबंधी में पति और पत्नी का संबंध होता है। भारत में जनजातियों के विकास के लिए सरकार को राष्ट्रीय उपवन का सुझाव किसने दिया? Ghurye, Majumdar, N K Bose, Verrier Elwin. तो सरकार को राष्ट्रीय उपवन का सुझाव वेरियन एल्विन करते हैं तथा इसका लागू इसे करने का श्रेय पंडित जवाहरलाल नेहरू को जाता है। निम्नलिखित में से संविधान की कौन सी धारा अनुसूचित जाति एवं जनजाति को विशेष स्थिति प्रदान करती है? धारा छियालीस, धारा 330, धारा 332 या उपरोक्त सभी। तो संविधान, तो राइट आंसर डी हो जाएगा सभी। संविधान की धारा छियालीस के अंतर्गत राज्य जनता के दुर्बल वर्गों की विशिष्टता, अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के शिक्षा का अर्थ संबंध हितों विशेष सावधानी को अभिवृद्धि करता है तथा सामाजिक अन्याय तथा सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा धारा छियालीस के, के अंतर्गत किया जाता है। जबकि धारा 330 का संबंध लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण होता है और धारा 332 के संबंध राज्यों के विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए स्थान का आरक्षण होता है। अगला, भारत में निम्नलिखित में से कौन 427 मान्यता प्राप्त समूह है? अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां, अन्य पिछड़े वर्ग या उच्च जनजातियां। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। भारत में अनुसूचित जातियों की 427 मान्यता प्राप्त समूह है। अनुसूचित जातियों से तात्पर्य उन जनजातियों से है, सॉरी, अनुसूचित जनजातियों से तात्पर्य उन जनजातियों से है जिनका नाम संविधान की अनुसूची में दिया गया है। इनको अनुसूचित करने का उद्देश्य इनकी सामाजिक विकास एवं उत्थान है। 1950 में अनुसूचित की गई जनजातियों की संख्या मात्र 212 थी, जिन्हें 1971 में बढ़ाकर 427 कर दिया गया। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति की विशेषता नहीं है? खंडनात्मक, असमानता, एक दूसरे से स्वतंत्र, आदिकालीन जीवन चलाने के लिए प्रौद्योगिकी। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। लगभग सभी जनजातियों में समानता पाई जाती है, न कि असमानता। अगला, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने निम्नलिखित में से किस पहलू पर बल दिया है? अनुसूचित जातियों के ऊर्ध्वाधर संगठन पर, अनुसूचित जातियों के क्षैतिज संगठन पर, या अनुसूचित जातियों के ऊर्ध्वाधर एवं क्षैतिज संगठन पर, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुसूचित जातियों को ऊपर उठाने का कार्य किया है या बल दिया है।
तो अंबेडकर जी ने अखिल भारतीय हरिजन कल्याण संघ की स्थापना की है अनुसूचित जातियों के उत्थान के लिए। एक जनजाति की देसी संस्कृति का पुनः प्रचलन कहलाता है। देशीयता, पर संस्कृति ग्रहण, आत्मसातकरण या समायोजन। तो किसी जनजाति की देसी संस्कृति का पुनः प्रचलन देशीयता के अंतर्गत आएगा। अगला, मैलिनोवस्की के अनुसार जादुई विश्वास किन निम्नलिखित स्थितियों में उत्पन्न होता है? अनिश्चितताओं पर नियंत्रण पाने के लिए, विश्वास में वृद्धि करने के लिए, चिंताएँ कम करने के लिए, उपरोक्त सभी स्थितियों के लिए। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। मैलिनोवस्की के अनुसार जादुई विश्वास का विकास अनिश्चितताओं के पर नियंत्रण पाने के लिए हुई है। मैलिनोवस्की के अनुसार जब मनुष्य इच्छा अनुकूलन परिणाम पाने के लिए कोई अन्य साधन नहीं पाता है तो उसे जादू द्वारा प्राप्त करने का प्रयत्न करता है। जादू की शक्ति में देवी देवता एवं अलौकिक शक्ति को नियंत्रित करता है और उनके द्वारा उन्हें प्रार्थना और उपहार प्रसन्न किए जाते हैं। धर्म के द्वारा उन्हें प्रार्थना और उपहार से प्रसन्न किया जाता है देवी देवताओं को। भारत में राष्ट्र निर्माण के उद्देश्य की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक बाधक है? समूहों की अनेकता, क्षेत्रीय एवं सांस्कृतिक विशेषताएँ, जातिवाद या उपरोक्त सभी। तो सर्वाधिक बाधक जातिवाद है। जातिवाद के अंतर्गत संपूर्ण समाज के छोटे छोटे भागों में विभक्त है। प्रत्येक जातीय के हितों को प्राथमिकता देना राष्ट्रीय हितों की उपेक्षा करना होता है। इस कारण लोगों में हम की भावना का विकास नहीं हो पाता है। अतः जातिवाद की भावना को राष्ट्रीय एकीकरण में सर्वाधिक बाधा उपस्थित करने का कारण माना जाता है। आजकल राजनीतिक पार्टियाँ जातिवादी एजेंडा चला रही हैं, जिसके कारण राष्ट्रीय एकता को पाना तो बहुत ही मुश्किल हो गया है। निम्नलिखित में से किसने दलित वर्ग कल्याण लीग की स्थापना की है? एम के गांधी, लोकमान्य तिलक, गोपाल सिंह गोखले या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। जबकि एम के गांधी ने हरिजन की, तिलक ने होम रूल लीग और गोखले ने भारत में सेवक समाज की स्थापना की है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलित वर्ग कल्याण लीग की स्थापना की है। सर्वाधिक एम के गांधी ने हरिजन की और हरिजन नामक पत्रिका भी महात्मा गांधी ने निकाला है। अपनी संस्कृति की परिभाषा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिक सुपरिचित है? मॉर्गन, लिंटन, टायलर या किम्बाल यंग। तो संस्कृति की परिभाषा के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध या सुपरिचित टायलर माने जाते हैं। टायलर ने संस्कृति को वह संपूर्ण जटिलता माना है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, नैतिक, कानून, प्रथा वे सभी क्षमताएँ व गुण सम्मिलित होते हैं जिन्हें मानव समाज का सदस्य होने के नाते प्राप्त किया जाता है।
आज का आखिरी क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सदस्यता किसमें नहीं होती है? मन समिति में, संस्था में, समुदाय में या द्वितीय में? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संस्था में व्यक्ति सदस्य नहीं बन सकता, जबकि क्योंकि संस्था नियमों एवं कार्य प्रणालियों की एक ढांचा होती है, जबकि समिति, समुदाय एवं द्वितीय समूह का सदस्य व्यक्ति होता है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।